आज भाई लोग आपको playstation 5 के कुछ खतरनाक वाले हिडन फीचर्स बताने वाला हूं, जिनको सुन के आप हो जाओगे बहुत ही हैरान। तो अगर आपने भी एक playstation 5 रिसेंटली खरीदा है या फिर खरीदने का सोच रहे हो या नहीं भी सोच रहे तो तब भी भाई ये वीडियो देख लेना, आपके काम ही आएगी कभी ना कभी। एंड ऐसी और टिप्स एंड ट्रिक वीडियोस के लिए ना भाई चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वन मिलियन होने वाले है। सबसे पहला हिडन फीचर है playstation 5 का ग्लोबल प्रेफरेंसेस को लेकर। अगर भाई आप उन लकी लोगों में से हो ना जिन्होंने अभी अभी playstation 5 खरीदा एंड खरीदते ही भाई आप उन पे न्यू गेम्स खेलने वाले हो, मतलब गेम्स खेलने की इतनी ज्यादा चुल हो रही है कि भाई रुका ही नहीं जा रहा,
ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
फटाफट से बस गेम स्टार्ट हो जाए। तो आपको ना अपनी चुल को थोड़ा सा कंट्रोल करना है एंड एक ये बेसिक सी सेटिंग चेंज करनी है जिससे आपका फ्यूचर में जितनी भी आप गेम्स इंस्टॉल करोगे और खेलोगे ना टाइम बचेगा। मैं जानता हूं कि ज्यादातर लोग जब भी कोई न्यू गेम इंस्टॉल करके खेलना स्टार्ट करते हैं ना तो वो मैनुअली गेम्स की सेटिंग चेंज करते हैं, बट हर बार ऐसा करना न्यू गेम के साथ कॉम्प्लिकेटेड एंड टाइम कंज्यूमिंग है। तो इससे बचने के लिए ना आप अपने playstation 5 में ग्लोबल प्रेफरेंसेस को सेट कर सकते हो, लाइक डिफिकल्टी लेवल हो गया, रेजोल्यूशन हो गया और ऐसे ही और कई सारी settings आप एक बार में जो है वो सेट कर दो। फिर फ्यूचर में जितनी बार भी आप न्यू गेम्स को इंस्टॉल करोगे ना उसको स्टार्ट करके खेलने से पहले आपको ये settings अप्लाई नहीं करनी पड़ेगी, ऑटोमेटिक अप्लाई हो जाएगी। तो बताना भाई है कि नहीं गजब का फीचर एकदम। एंड इस फीचर के बारे में ना काफी टाइम तक तो मुझे ही नहीं पता था भाई, बट अब मुझे पता चला तो मैंने सोचा आपको बताया जाए। सेकंड हिडन फीचर है stream PS5 games to other devices with remote play. अब सोचो आपका भाई GTA 5 खेलने का मन है बट आपके घर में एक ही टीवी है जिसपे आपकी मम्मी सास भी कभी बहू थी या अनुपमा देख रही है, तो ऐसे में ना भाई आपको गुस्से में घर छोड़ के जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि भाई सोनी ने ना इस बात का ऑलरेडी एक सोल्यूशन निकाला हुआ है जिसका नाम है रिमोट प्ले, जिसकी मदद से भाई आप अपने playstation 5 की स्क्रीन को कास्ट कर पाओगे अपने विंडोज पीसी, मैक या फिर आईओएस एंड्रॉइड डिवाइस पे। जी हाँ भाई लोग, आपने बिल्कुल सही सुना, आप अपने मोबाइल फोन में playstation 5 की GTA 5 या कोई और गेम को खेल पाओगे बिना टीवी की मदद से। अब ऑब्वियसली इसके लिए PS5 का होना जरूरी है, कहीं पता चले आप सोचो खाली फोन से ही खेल लेंगे, ऐसा नहीं है भाई। तो इसके लिए ना सबसे पहले आपको अपने PS5 में रिमोट प्ले को एनेबल करना होगा settings में जाके, और फिर उसके बाद रिमोट प्ले सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना होगा अपने कंप्यूटर या फिर मोबाइल में जिसपे भी आप गेम खेलना चाहते हो। एंड इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के बाद आपको बस स्क्रीन पे आ रही इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते जाना है। एंड भाई लिटरली पांच मिनट के अंदर आपका पूरा प्रोसेस जो है ना वो डन हो जाएगा। एंड मजे की बात तो ये है कि आप अगर चाहो तो अपने dualsense controller को भी अपने मोबाइल या फिर कंप्यूटर से पेयर कर सकते हो ब्लूटूथ से। बट एक चीज का ध्यान रखना है, अच्छा एक्सपीरियंस चाहते हो ना कि स्मूथ गेम प्ले चले तो इंटरनेट कनेक्शन तेज होना चाहिए, जिसके लिए आप अपने playstation 5 को ना भाई ईथरनेट केबल से भी डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हो राउटर से, तो उससे क्या होगा ना मस्त वाली स्पीड मिलेगी। और फोन को या फिर पीसी को अपना वाईफाई से कनेक्ट कर लेना। इस पे वैसे मैंने एक डिटेल वीडियो बनाई हुई है, यहाँ पे मैं लिंक दे दूंगा, जिसमें हमने बैकबोन का यूज करते हुए मोबाइल में ही जो है वो प्लेस्टेशन 5 की गेम्स को एक्सेस किया था और खेला था। थर्ड हिडन फीचर है भाई सेव पावर और रीसेट मोड को लेकर। तो आपको क्या करना है, अपने प्लेस्टेशन 5 की settings में जाना है, उसके बाद जाना है भाई सिस्टम में, फिर आएगा पावर का ऑप्शन एंड वहां पे जाके ना आप सेलेक्ट कर सकते हो कि कितने टाइम का इनएक्टिव यूजेज के बाद आपका PlayStation 5 power saving mode या फिर रेस्ट मोड में चला जाएगा, या फिर आप चाहते हो तो ये भी सेलेक्ट कर सकते हो कि आपका PS5 rest mode में जाएगा भी या नहीं जाएगा। अब भाई रेस्ट मोड ना काम आता है बेसिकली एनर्जी सेव करने के लिए। जैसे कि भाई आपने गेम खेली एंड आप ब्रेक ले रहे हो 30 मिनट का, तो आप उतने में PS5 बंद करोगे तो वापस आके पूरा लोडिंग आपको दोबारा करनी पड़ेगी। तो इस केस में आप यूज कर सकते हो भाई रेस्ट मोड का। एंड रेस्ट मोड को ना आप तब भी यूज कर सकते हो जब आपका प्लेस्टेशन 5 अपडेट हो रहा हो या फिर जब आपकी कोई गेम इंस्टॉल हो रही हो। बाकी पर्सनली बताऊं मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ना रेस्ट मोड को ज्यादा यूज मत किया करो अपने PS5 में, क्योंकि ये जो रेस्ट मोड है ना काफी ज्यादा अनस्टेबल है, जिसकी वजह से ना आपका PS क्रैश भी हो सकता है अपडेट के दौरान। तो मेरा तो सजेशन यही रहेगा, जरूरी है तो कर लेना, बट ना करो तो ज्यादा बढ़िया है। फोर्थ हिडन फीचर भाई बहुत काम का है जिनको स्पॉइलर से नफरत है। तो होता क्या है भाई, PS5 की जो होम स्क्रीन होती है ना उस पर आपको कभी-कभी स्पॉयलर्स दिख जाते हैं, स्क्रीनशॉट्स या फिर अलग तरह के कंटेंट के फॉर्म में, जैसे छोटी-छोटी वीडियो क्लिप्स प्ले हो जाती है कभी-कभी। तो ऐसे में ना भाई बहुत फ्रस्ट्रेशन हो जाती है क्योंकि न्यू गेम्स खेलने का मजा ही खत्म हो जाता है इन स्पॉयलर्स की वजह से। एंड इस चीज से बचने के लिए आप PS5 की सेटिंग में जाकर स्पॉइलर वार्निंग ऑप्शन को एनेबल कर सकते हो। उसके लिए करना कुछ नहीं है, settings में जाओ, सेव डेटा में जाओ, देन आपको गेम स्लैश ऐप सेटिंग दिखेगी। उसके बाद आपको टूगल करना होगा वॉर्न अबाउट गेम स्पॉयलर्स पे, एंड फिर लास्ट में आपको चूज करना होगा कि आपको गेम्स का सारा कंटेंट ब्लॉक करना है या फिर वो स्पॉयलर्स जो गेम डेवलपर ने सजेस्ट करे हैं उनको ब्लॉक करना है। और भाई ये बात ना मैं आपको पहले ही बता दूं कि ये फीचर सिर्फ PS5 की गेम्स में ही काम करता है, जो PS4 की बैकवर्ड्स कंपेटेबल वाली गेम्स है ना उस पर काम नहीं करेगा। एंड इसी के साथ साथ भाई जो नेक्स्ट हिडन फीचर है ना वो भी स्पॉइलर फ्री गेम से ही रिलेटेड है। अब जैसे कि मैंने आपको लास्ट वाली टिप में बताया कि अगर आपको गेम का स्पॉइलर मिल जाता है तो गेम खेलने का मजा ही खराब हो जाता है। एंड कुछ गेम्स ऐसी होती है जहां पर ना लिटरली हम फंस जाते हैं, जैसे कोई आप स्टेज पे फंस गए हो और आपको आगे का रास्ता ही नहीं मिल रहा, तो उस केस में हम क्या करते हैं यूट्यूब पे जाते हैं एंड वॉक थ्रू देखते हैं। बट वॉक थ्रू देखने में भी भाई हमें काफी हद तक स्पॉइलर मिल जाते हैं जिससे कि हमारा मजा खराब हो सकता है। तो इसलिए भाई इस प्रॉब्लम का भी सोल्यूशन सोनी ने ऑलरेडी निकाल रखा है एंड उस सोल्यूशन का नाम है प्लेस्टेशन प्लस सब्सक्रिप्शन। अगर आप भाई कोई भी गेम में स्टक हो गए हो ना तो आपको बस PS बटन को दबाना है एंड आपके dualsense controller में जो कंट्रोल सेंटर है ना उसको ओपन कर देगा। और अगर गेम हेल्प अवेलेबल है ना for any activities related to your position, तो ऐसे में एक कार्ड पॉपअप हो जाएगा जिसपे गेम हेल्प का आइकन बना हुआ होगा। उसमें से भाई आप अपनी मर्जी से कोई भी कार्ड सेलेक्ट कर लो और भाई उसके बाद आपको हेल्प अवेलेबल हो जाएगी। मतलब भाई साहब देख रहे हो कितने तगड़े तगड़े फीचर्स बता रहा हूं आपको, पता था ये नहीं पता था ना, लाइक कर दो फटाफट। अगला हिडन फीचर है से नो टू नोटिफिकेशंस। मेरे साथ अक्सर भाई ये बहुत होता है कि जब भी मैं ऐसे डीप फोकस के साथ गेम खेल रहा होता हूं ना तो एकदम से कोई ना कोई दूसरी गेम की नोटिफिकेशन ऐसे पॉपअप सी हो जाती है या फ्रेंड रिक्वेस्ट की नोटिफिकेशन आ जाती है, तो दिमाग सा ना हिल जाता है और गुस्सा आता है बहुत। तो अगर आप ये नोटिफिकेशन से छुटकारा पाना चाहते हो तो आपको नोटिफिकेशन ऑफ करनी पड़ेगी और भाई ऐसा करना बहुत ही आसान है। उसके लिए आपको settings में जाना है, उसके बाद notifications and then toggle off the अलाउ पॉपअप नोटिफिकेशन को चूज करना है। मतलब इतना सिंपल सा था भाई, देख रहे हो, मतलब क्या क्या चीजें बता देता हूँ आपको, खतरनाक है ना। सेवंथ हिडन फीचर से ना भाई आपका काम काफी आसान हो सकता है। आपके पास जो कंट्रोलर है ना उस पर एक पीएस का बटन होता है, अगर आप उसको प्रेस करोगे तो उससे कंट्रोल सेंटर सब मेन्यू ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन के नीचे वाले हिस्से पे। इससे भाई आप काफी चीजें कर सकते हो वाइल पोजिंग योर गेम, और साथ ही साथ गेम बंद भी नहीं होती। फीचर जैसे कि आप ऑडियो लेवल एडजस्ट कर सकते हो, अपना स्पॉटिफाई का अकाउंट एक्सेस कर सकते हो साथ साथ। इसके अलावा कुछ और डिवाइसेस को आप ऐड भी कर सकते हो जैसे कि हेडसेट्स या फिर वीआर। एंड ये जो कंट्रोल सेंटर का मेन्यू है ना, इसको भाई आप कस्टमाइज कर सकते हो अपनी नीड के अकॉर्डिंग। उसके लिए आपको किसी भी मेन्यू में प्रेजेंट किसी भी आइटम पे होवर करना होगा एंड फिर कंट्रोलर के ऑप्शन बटन को प्रेस करना होगा जो आपके टच पैड के राइट साइड में होता है। उसके बाद ना भाई आप आइटम्स को सेलेक्ट एंड डीसेलेक्ट कर सकते हो from a list of item you want to appear in the control center. Eighth hidden feature है jump straight to a specific mission with PS5 activities. अक्सर भाई हम जब गेम का कोई भी मिशन क्लियर कर लेते हैं ना तो उससे बहुत ही अच्छा फील होता है एंड फिर उसके बाद गेम्स के बाकी लेवल्स को भी क्लियर करने का मन करने लग जाता है। एंड आप भी अगर इस कैटेगरी में लाई करते हो ना तो भाई PS5 activities is a blessing for you, जिसको आप एक्सेस कर सकते हो PS बटन के थ्रू। एक्टिविटीज वाले फीचर से आप डायरेक्टली जंप कर सकते हो किसी गेम के किसी स्पेसिफिक एस्पेक्ट पे, जैसे कि कोई मिशन या फिर गेम मोड। जो एक्टिविटी कार्ड्स होते हैं ना वो भी वैसे तो मल्टीप्लेयर गेम्स मोड्स के लिए भी अवेलेबल हो सकते हैं, बट ये कॉमनली ना सिंगल प्लेयर गेम्स के लिए ही फेमस है। एक्टिविटी कार्ड्स में आपको प्रोग्रेस लेवल दिख जाएगा towards trophies and estimated time to complete each activity. काफी सारी ओपन एंडेड गेम्स होती है जिसके अंदर भाई हमें पता ही नहीं होता कि हम नेक्स्ट क्या करें क्या ना, जैसे कि GTA 5 भी उनमें से एक है। बट ये जो एक्टिविटीज है ना भाई काफी हेल्प करती है इन मिशंस को या फिर टास्क को ढूँढने में या फिर टास्क को पता लगाने में कि आपको भाई एक्चुअल में गेम में करना क्या है। तो मेरे हिसाब से ये भी काफी यूजफुल फीचर है भाई। तो ये थे भाई playstation 5 के कुछ 8 हिडन फीचर्स या टिप्स एंड ट्रिक्स। ऐसे ही और हिडन फीचर्स के बारे में जानना चाहते हो तो भैया लाइक कर देना वीडियो को, कमेंट्स में जरूर बताना कि हम पार्ट 2 चाहते हैं इसका। चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर देना, अगर सब्सक्राइब करोगे तो PS5 दूंगा आपको। मिलता हूं जी आपसे बाकी नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and as always, तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका। बाय।